हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। तो कैसे हैं आप लोग और कैसी चल रही है आपकी तैयारी? आप लोगों का ssc का exam तो चल ही रहा है, तो आई होप आप सभी की तैयारी अच्छी हो गई होगी। जिन लोगों ने भी exam दिया है उन सभी का exam बहुत ही अच्छा गया होगा और जिनका भी आगे आने वाला है उन सभी को बेस्ट ऑफ लक। ठीक है, तो अभी तक हमारे इस सीरीज में 20 क्लासेस ऑलरेडी फिनिश हो चुकी है। अगर आपने अभी तक एक भी क्लास नहीं देखी है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इस वीडियो के एंड होने के बाद आप Playlist से जाके सारी क्लासेस को चेक कर लो। Playlist कहाँ मिलेगी तो डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, तो जरूर से चेक करना क्योंकि इस सीरीज में हम बहुत ही बेहतरीन तरीके से idioms को कंप्लीट करते हैं। ठीक है, using picture techniques and using GIF image और नेमोनिक्स। ठीक है, तो क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम लोगों का 15,000 सब्सक्राइबर होने के बाद हमने एक लॉन्च किया है बुक। ठीक है, ये क्या है, रूट वर्ड का बुक है। ठीक है, जहां पे आपको ए टू जेड सारे रूट वर्ड्स मिल जाएंगे। अगर आप कोई बुक दे, देखते हो, बहुत सारे बुक होंगे जिसमें 20 या 22 पन्ने ही होते हैं, बस लिमिटेड ही आपको क्या देखने को मिलेंगे, रूट वर्ड्स। लेकिन ssc डेवलप हो रहा है, ठीक है, वो नए नए क्वेश्चन दे रहा है जो कि आप इस लिमिटेड रूट वर्ड से नहीं कर पाओगे, इसलिए मैंने आपके लिए एक क्या E-book कंपाइल किया है, ठीक है, जिसमें आपको ए टू जेड सारे रूट वर्ड्स मिलेंगे। कितने, तो थाउजेंड्स प्लस। और ये क्या है, एक तरह से आप लोगों के लिए 120 डेज का गाइड है। ठीक है, 4 महीने का गाइड है। 4 महीने अगर आप इसको जैसा गाइड में दिया हुआ motivation दिए हुए कैसे पढ़ना है, कैसे आपको रिवाइज करने कितने दिनों पे, ठीक है, तो सारी चीज़ों को फॉलो करते हो तो आपका वोकैब बूस्ट हो जाएगा। ठीक है, आपका english का जो वोकैब है बहुत ही अच्छा बूस्ट हो जाएगा। ठीक है, तो आपके मार्क्स भी बढ़ेंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं बता रहा हूं कि इस बार ssc ने पूछा था एक वर्ड, ठीक है, अगर आपको रूट वर्ड पता होता तो आप उसके सिनोनिम्स या एंटोनिम्स आसानी से कर पाते। ठीक है, वर्ड क्या था, प्रोवेस। ठीक है, लोग कंफ्यूज हो गए कि यार ऐसा वर्ड तो कभी पूछा नहीं था, लेकिन इसमें ध्यान देने वाली बात है कि अगर आपने ध्यान दिया होगा तो इसमें एक क्या आ रहा है, वर्ड आ रहा है, रूट वर्ड्स आ रहा है क्या, प्रो। और आप सभी को पता होगा गेम खेलते हो तो प्रो कौन होता है, प्रोफेशनल कौन होता है, जो उस चीज में स्किल्ड होता है। ठीक है, तो आपको ये ध्यान देना था। यही मैं आपको बताता हूँ अपने क्लास में। अभी तो इडियम की सीरीज कर रहे हैं, जब वोकैब की करेंगे सिनोनिम्स एंटोनिम्स की, तब बताऊं कैसे तोड़ना है रूट वर्ड से। इसलिए रूट वर्ड की मैंने pdf आपको पहले दी है ताकि आप उसको पढ़ के रखोगे तो आपको चीजें समझना आसान हो जाएगा। प्रो प्रोफेशनल होता है जो कि स्किल्ड होगा, और इसका मीनिंग भी होता है one someone who is skilled in something. ठीक है, स्किल्ड पर्सन के लिए ही यूज होता है प्रोवेस। तो आप आसानी से इसको क्या कर सकते थे, ऑप्शन से चेक कर सकते हैं। ओके, चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं अपने क्लास को। और आपको ये E-book कहाँ मिलेगा, तो ड्राइव लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप Telegram चैनल ज्वाइन करके ले सकते हो। तो चलिए देखते हैं आज का पहला इडियम हमारा कौन सा है।
तो आज का पहला इडियम कौन सा आपको गेस करना है, ठीक है, इस जीआईएफ इमेज से फटाक से गेस करो, यही होमवर्क भी दिया था। तो कौन सा है आप लोगों ने गेस कर लिया होगा, फ्लैश इन ए पैन। ठीक है, पैन में क्या है, फ्लैश है। तो पैन में अगर आप तड़का मारते हो या कुछ भी करते हो तो फ्लैश कितने देर के लिए रहता है, बहुत क्षणिक भर होता है। तो ठीक उसी से रिलेटेड है क्या, समवन और समथिंग हुज सक्सेस और पॉपुलैरिटी इज शॉर्ट लिव्ड। ठीक है, मतलब क्या, कोई व्यक्ति या कोई चीज समथिंग जिसका पॉपुलैरिटी क्या हो, क्षणिक भर हो, मतलब बहुत कम समय के लिए हो। जैसे कि आप पैन में फ्लैश लगाते हो, ठीक है, जैसा तड़का मारोगे तो उसमें आग का एक चिंगारी उठता है ना फ्लैश जैसा, तो वो कितने देर उठता है, बहुत देर तो होता नहीं, एकदम क्षणिक भर होता है। तो ऐसा ही याद रखो, फ्लैश इन ए पैन। इसको रिमाइंड करो कि आप जैसे ही ढाबे वगैरह पे जाते हो तो कैसे तड़का मारता है तो फ्लैश आता है उसमें, या फास्ट फूड वाले में जाते हो तो फ्लैश आता है, वो कितने देर के लिए होता है, तो बहुत कम देर के लिए। सेंटेंस में कैसे यूज होगा ये देख लेते हैं। Sadly their success was just a flash in the pan. दुखी, दुख के साथ कहना पड़ रहा है या दुखी हृदय से कहना पड़ रहा है कि उनका जो सक्सेस था वो क्या था, क्षणिक भर का था। ठीक है, उसके बाद वो लोग फेल हो गए। जैसे कि आप exam में अगर अच्छे से पढ़ के नहीं जाओगे, आपके बेसिक कंसेप्ट क्लियर नहीं होंगे, वो क्या आप कितना ही पढ़ लो आपको रूट वर्ड्स नहीं पता होगा, तो नए वर्ड आएंगे तो आप वहीं पे ढेर हो जाओगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट ये देखो, आपको गेस करना है कि ये क्या है, एंटीक पीस सब है, पुराने चीज, एंटीक पीस यहाँ पे मिल रहा है, उसको क्या बोलते हैं, उसके लिए कौन सा इडियम या फ्रेज अप्रोप्रिएट है। तो कौन सा है, फ्ली मार्केट। ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं कबाड़ी बाजार। ठीक है, a place where antiques and second hand goods are sold. ठीक है, तो कबाड़ी बाजार में ही एंटीक्स तो नहीं मिलते, लेकिन सेकेंड हैंड गुड्स मिलते हैं, वही वही सेकेंड हैंड चीज बहुत जगह एंटीक्स भी होते हैं तो साथ में बेचते हैं, उसी को बोलते हैं फ्ली मार्केट, कबाड़ी बाजार। आई होप आप सभी को पता होगा कबाड़ी बाजार क्या होता है। ठीक है, सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं। Yesterday we went for shopping in flea market. कल हम लोग कहाँ गए थे शॉपिंग करने, तो कबाड़ी बाजार गए थे जहाँ पे एंटीक्स मिलता है। ओके, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट देखो, इनको जानते हुए ये क्या कर देते हैं, अपने जो भी एक्ट होता है उससे लोगों को स्टाउंड कर देते हैं, अचंभित कर देते हैं। ठीक है, ये कहाँ पड़ा है, तो फ्लोर पे पड़ा है। ठीक है, ये फ्लोर पे पड़ा हुआ है। तो कुछ आपको रिलेट हो रहा है क्या फ्लोर से? ठीक है, याद आ रहा है आपको कोई इडियम या फ्रेज, तो वेल एंड गुड। कौन सा होता है, फ्लोर। फ्लोर समवन भी बोल सकते हो। मतलब क्या होता है, to surprise and astound someone. अभी बताया किसी को क्या करना है, अचंभित कर देना। ठीक है, जब अचंभित कर देते हो तो उसी को बोलते हैं फ्लोर।
अगर ऐसे गेस करो, आप इस चीज को रिलेट करो कि अगर आपका फ्लोर, घर का फ्लोर बहुत बेहतरीन ढंग से सजाया होता है तो लोगों को क्या कर देता है, अचंभित कर देता है, यार बाहर से तो घर वैसा नहीं लग रहा था, लेकिन अंदर गया तो उनके जो फ्लोर थे वो फुली फिनिश थे, ठीक है, इटालियन मार्बल लगा हुआ था, बहुत अच्छे तरीके से फिनिश था। तो आप क्या हो जाते हो, अचंभित हो जाते हो, सरप्राइज हो जाते हो, एस्टाउंड हो जाते हो कि अरे बाहर से ऐसा घर है, अंदर से इतना अच्छा, ठीक है। चलिए सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं। हिज सिंप्लिसिटी फ्लोर्ड मी, उसका सिंप्लिसिटी मुझे क्या कर गया, अचंभित कर गया। जैसे देख पा रहे होंगे इनको, ये क्या रहते हैं, एकदम सिंपल में रहते हैं। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको गेस करना है कि कौन सा इडियम या फ्रेज हो सकता है इस जीआईएफ इमेज में जो लिखा है। आई होप आप सभी लोगों ने गेस कर लिया होगा क्या है, फ्लाई इनटू अ रेज, ठीक है। उड़ के कहाँ जा रहे हो, रेज में। रेज क्या होता है, कोई भी चीज क्या होगा, क्रोध में होगा, ठीक है, उग्र होता है। रेज मतलब क्या होता है, उग्र, कोई भी चीज उग्र होना, ठीक है। टू बिकम एक्सट्रीमली एंग्री, आग बबूला होना या अति क्रोधित होना। रेज से याद ही रखना कि एंगर वाला चीज है, और वो भी क्या एक्सट्रीम में, ठीक है। तो फ्लाई इनटू रेज, आप उड़ के कहाँ पहुँच गए, गुस्से में, ठीक है, एक्सट्रीमली एंगर हो गए, ठीक है, टू बिकम एक्सट्रीमली एंग्री, आग बबूला होना, अति क्रोधित होना। सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं। I asked to speak to her boss and she just flew into a rage. मुझे कहा गया कि मैं उसके बॉस से बात करूँ और उसके बॉस क्या हो गए या वो क्या हो गए, अचानक से बहुत तेज गुस्से में आ गए, ठीक है। जब आप अचानक से गुस्से में आ जाते हो उसी को बोलते हैं fly into a rage. I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको हिंट मिलेगा यहीं से, तो आपको हिंट भी लेना और गेस करना कि हमारा नेक्स्ट इडियम या फ्रेज कौन सा होगा। आई होप आप सभी लोगों ने गेस कर लिया होगा। तो ssc ने भी इसको काफी बार पूछा है, चार बार तो पूछ रखा है, चार से पांच बार। तो क्या है, fly off at a tangent, ठीक है। आप फ्लाई ऑफ हो गए किससे, टेंजेंट से। मतलब अगर टेंजेंट क्या होता है, सीधा होता है, आप टेंजेंट से फ्लाई कर जाओ मतलब आप क्या हो जाओगे, मुद्दे से भटक जाओगे, ठीक है। सर्कल में क्या होता है, टेंजेंट आपको पता है 90 डिग्री पे होता है, तब उसको छोड़ के कहीं और चले जाओ तो क्या हो जाओगे, आप भटक जाओगे, ठीक है, सीधे पहुंच नहीं पाओगे आपको जहां पहुंचना था। तो वही होता है, स्टार्ट डिस्कसिंग समथिंग इरेलीवेंट, या तो आप स्टार्ट कर दो क्या डिस्कशन करना इरेलीवेंट जो कि उस मुद्दे का है ही नहीं, चेंज द सब्जेक्ट इमीडिएटली, या आप सब्जेक्ट को अचानक से चेंज कर दो, मुद्दे से भटकना। सेंटेंस में कैसे यूज होगा ये देख लेते हैं।
In the middle of our work conversation Barry went off on a tangent about his daughter's basketball game. ठीक है, क्या हुआ कि हम लोग मिडिल में थे अपने बिजनेस के जो भी या काम से रिलेटेड जो भी कन्वर कन्वर्सेशन था, बातचीत था, तो बैरी क्या हुआ कि उस बातचीत से भटक के कहाँ चला गया, वो अपने बेटी के बास्केटबॉल के गेम के बारे में बताने लगा। जैसे कि वर्क की बात कर रहे थे कि कल इतना इतना सैलरी देना है, इनको ये देना है, अचानक वो बोल बैठा कि नहीं मेरी बेटी तो ऐसे बास्केटबॉल खेलती है, तो वो क्या हो गया, मुद्दे से भटक गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको गेस करना है इस जीआईएफ में से, ये देखो बर्ड है, ये नेस्ट है, और बर्ड क्या कर रही है, फ्लाई कर रही है। ठीक है, तो नेक्स्ट इडियम या फ्रेज कौन सा है, फ्लाई द नेस्ट। अपना नेस्ट उड़ा के ले जा रहे हो, मतलब क्या है, आप अपने पैरों पे खड़े हो चुके हो, तभी तो आप अपना घोंसले को उड़ा रहे हो। ठीक है, घोंसले से उड़ रहे हो, घोंसले से बाहर जा रहे हो, तो अपने पैरों पे खड़ा हो गए हो। Children leaving their parents home to live on their own. ठीक है, घोंसला छोड़ के कब भागते हो, जब आप बड़े हो जाते हो, अपने पैरों पे खड़े हो जाते हो। तो वही कह रहा है कि बच्चे अपने पेरेंट्स का घर छोड़ के अपना खुद का घर बनाने के लिए जब जाते हो, उसी को बोलते हैं फ्लाई द नेस्ट। आप लोग भी आए होगे दूर घर से दूर तैयारी करने के लिए, ताकि आपकी भी जॉब लगे, अपने पैरों पे आप खड़े हो सके। ठीक है, सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं। Every time I think of flying the nest fear grips me, I have never lived alone. ठीक है, जब भी मैं सोचता हूं कि मैं अब अपने पैरों पे खड़ा होऊंगा, घर से बाहर जाऊंगा, अपने पेरेंट्स का घर छोड़ूंगा, तो मुझे कौन घेर लेता है, तो क्या, फियर। ठीक है, डर घेर लेता है, क्योंकि मैं कभी घर से बाहर अकेला नहीं रहा हूं, तो डर सताने लगता है कि मैं कैसे रह पाऊंगा। ओके, आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको गेस करना है कौन सा ईडियम या फ्रेज हो सकता है इस जीआईएफ में से, फटाक से करना। तो नेक्स्ट क्या है, फ्लाइंग ऑफ द हैंडल. ठीक है, ये भी क्या, आप कोई भी चीज को फ्लाई कर दे रहे हो, ठीक है, हैंडल को छोड़ दे रहे हो। कब छोड़ दोगे, जब आपको कोई भी चीज गुस्सा आ जाता है तो आप कोई काम करते हो, हैंडल पकड़े रहते हो, कोई भी चीज का छोड़ देते हो कि नहीं यार अब तुम कर लो, होता है ना आप लोगों के साथ। वही है सडनली बिकमिंग इनरेज, अचानक से आग बबूला हो जाना। ठीक है, तो आप क्या कर रहे हो, फेंक देते हो। आपके हाथ में कोई चीज का हैंडल है, मान लो कि आपको पेड़ काटना था, कोई आपको बार बार रोक टोक कर रहा है, आप गुस्सा हो जाते हो तो क्या करते हो, फेंक देते हो, हैंडल छोड़ ही देते हो, फ्लाई ऑफ कर देते हो। तो वही है सडनली बिकमिंग इनरेज। सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं।
He flies off the handle every time the mail is late. ठीक है, वो ब-, क्या करता है, गुस्से में आग बबूला हो जाता है हर बार जब भी उसका जो मेल है वो कब आता है, लेट से आता है। सही बात, आपको आज का काम होगा, आपका मेल दो दिन बाद आएगा, तीन दिन बाद आएगा, तो आप क्या हो जाओगे, गुस्से में आग बबूला हो जाओगे। इस लड़की को देखो क्या है, गुस्से में आग बबूला है। ओके, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट बहुत ईजी है, ssc ने इसको काफी बार पूछा भी है और आप लोग डेली लाइफ में इसको यूज करते हुए। कौन सा है, फॉलो हिज नोज। ठीक है, आप बोलते हो ना कि नाक की सीध में चलो, तो पूछता ना कि यार ये एड्रेस बता दो कहाँ है, तो आप बोलते हो ना कि तुम्हारे नाक की सीध में, फॉलो हिज नोज या फॉलो योर नोज। ठीक है, टू गो स्ट्रेट अहेड, नाक की सीध में चलना। सेंटेंस में कैसे यूज होगा ये देख लेते हैं। When I asked my teacher the way to library, she said, follow your nose. जब मैंने अपने शिक्षक से पूछा कि लाइब्रेरी का रास्ता कहाँ है, कौन सा है, तो उन्होंने क्या कहा कि अपने नाक को फॉलो करो, मतलब नाक की सीधे में चलना है, आपको स्ट्रेट जाना है। ओके, आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको गेस करना है। देखो इस मैन को क्या क्या है, सूट वूट पहन के बैठा है। ठीक है, तो क्या होता है कि आप ऐसे गेस करो कि आप कहीं भीड़ में हो, ठीक है, आपको कोई, आप किसी को कब फॉलो करते हो, जब वो कोट वोट पहन के, सूट वूट पहन के एकदम अच्छा डैशिंग दिखता है, अच्छा सा स्पीच देता है, तो आप उसको क्या करने लगते हो, फॉलो करने लगते हो। तो वैसे ही है फॉलो सूट, मतलब क्या आप भी वैसा ही करोगे जैसा वो सूट वाला कर रहा है। To do as others have done, अनुकरण करना। जैसे कि आप कहीं जाते हो, कोई इवेंट देखा होगा जो कि, अ, चेन मार्केटिंग वाले होते हैं, तो क्या होते हैं, एक सूट पहन के बंदा आएगा और आप सभी को मोटिवेट करेगा, तो आप लोग उसको ही फॉलो करते हैं। तो क्या करते हैं, फॉलो सूट। ठीक है, सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं। If you go to the Olympics I will follow suit. अगर तुम ओलंपिक्स में जाते हो तो मैं तुमको क्या करूँगा, फॉलो करूँगा। ठीक है, मैं तुमको अनुकरण करूँगा, जैसे तुम करोगे वैसा ही मैं सारी चीजें करूँगा। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको गेस करना है कि नेक्स्ट हमारा इडियम या फ्रेज कौन सा है। ssc ने इसको काफी बार पूछा भी है, बहुत इजी है, आप लोगों ने गेस कर लिया होगा। क्या है, फुट द बिल। ठीक है, बिल के फुट तक जाना है, मतलब ऊपर से नीचे तक बिल के आओगे तो लास्ट में क्या होता है, अमाउंट लिखा होता है जो आपको पे करना होता है, तो हिसाब चुकाना उसी को बोलते हैं foot the bill. To pay for something, pay for everything. या तो आप कुछ के लिए पे करो या सभी चीजों के लिए पे करो। ठीक है, तो याद रखना, हिंट याद रखना कि बिल के फुट में क्या होता है, तो टोटल अमाउंट होता है। क्या होता है, टोटल अमाउंट होता है। क्या होता है, टोटल अमाउंट होता है जो कि बिल के फुट में नीचे में लिखा होता है। तो आपको क्या करना पड़ता है, उस चीज को पे करना पड़ता है। तो वही है फुट द बिल मतलब क्या करना, हिसाब चुकाना। ओके, सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं। The CEO will foot the bill for the Christmas party this year. तो इस बार का जो क्रिसमस पार्टी है उसका जो भी एक्सपेंसेस होगा, ठीक है, उसका सारा हिसाब कौन देगा, तो सीईओ देगा कंपनी का। ओके, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको गेस करना है हमारा इडियम या फ्रेज कौन सा है, ठीक है। हिंट है आपके लिए ये जीआईएफ इमेज और उसमें लिखा है ये सेंटेंस कौन सा है, फॉर बेटर और वर्स, ठीक है। मतलब क्या है, हर परिस्थिति में, ठीक है। आपको क्या करना, अच्छा हो वो भी स्थिति, जो बुरा हो वो भी स्थिति, अंडर एनी सर्कमस्टेंसेस। इसके लिए एक और इडियम बताया, दो तीन बताया, आप सभी को याद होगा तो आप लोग कमेंट करना, ठीक है। हर परिस्थिति में, अच्छा है तो अच्छा भी, बुरा है बदतर है उसके लिए भी हम लोग तैयार हैं, तो फॉर बेटर एंड वर्स, ठीक है। सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं। फॉर बेटर और for worse I am going to quit my job, ठीक है। चाहे जो भी हो जाए, चाहे अच्छा हो या बुरा हो, मैं अपना जॉब क्या करने वाला हूँ, क्विट करने वाला हूँ, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट भी बहुत इजी है, ठीक है। आप सभी को गेस करना है कौन सा है। फॉर गुड, ssc ने तो काफी बार पूछा, पांच से सात बार पूछ रखा है। और ये इजी भी आप सभी को पता हो, फॉर गुड मतलब क्या होता है, परमानेंटली, फॉर एवर, हमेशा के लिए या सदा के लिए, कोई भी चीज होता है उसी को बोलते हैं फॉर गुड। अच्छे के लिए ही होता है, कोई भी चीज हो जाए सदा के लिए तो अच्छे के लिए होता है। अगर आप टॉक्सिक रिलेशनशिप में अगर ब्रेकअप हो जाए तो अच्छे के लिए ही होता है, परमानेंटली हो जाए तो, ठीक है। तो फॉर गुड यही से आया। सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं। Vicky left her husband for good, she had enough, ठीक है। विक्की कौन है, एक लड़की है, ठीक है, उसने अपने हस्बैंड को छोड़ दिया परमानेंटली, ठीक है। अच्छा ही नहीं कि, कि छोड़ दी, हो सकता है उन दोनों के बीच में कुछ बन नहीं रहा होगा, बार बार फाइट हो रहा होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट भी इजी है, बहुत इजी है, आपको हिंट यहीं से लेना है, सब कुछ लिखा हुआ है। तो नेक्स्ट कौन सा है, फॉर कीप्स, ठीक है। कीप मतलब क्या होता है, रखना। फॉर लगा है तो हमेशा के लिए होता है, तो सदैव, फॉर एवर, सदैव के लिए, ठीक है। कंचा हम लोग खेलते थे ना, तो हमेशा के लिए ये बच्चों का फेवरेट ही होता है। सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं। You can have that book for keeps, तुम वो बुक हमेशा के लिए, सदैव के लिए रख सकते हो, ठीक है। अब मुझे उस बुक की जरूरत नहीं है, इसलिए तो मैं कह रहा हूँ कि तुम उसको सदा के लिए रख सकते हो, ठीक है। कीप मतलब होता है रखना, जैसे फॉर था हमेशा के लिए परमानेंट होता है, तो फॉर कीप्स फॉर लगा के इसको हमेशा के लिए बना दिया गया। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट इजी आपको गेस करना है यहीं से ईडियम या फ्रेज, और इस ईडियम फ्रेज को आपने काफी बार यूज किया होगा क्योंकि ssc ने इसको काफी बार पूछा भी है। आई होप आप सभी लोगों ने गेस की कर लिया होगा कौन सा है। तो है 40 विंग्स, ठीक है। विंक मतलब क्या होता है, पलक झपकाना। अगर आप 40 बार पलक झपकाओगे, ठीक है, इससे क्या पता चलेगा कि आप झपकी ले रहे हो, मतलब आप सो ही गए हो, ठीक है। A short nap during the day, उसी को बोलते हैं। एक झपकी जो लेते हो आप दिन के समय में, उसी को बोलते हैं 40 विंग्स। अगर आप 40 बार विंक करोगे, अपने आप को ऐसे ऐसे करोगे, ठीक है, मिचलाओगे, तो क्या होगा, सामने वाले को लगेगा यार तुम तो सो रहे हो यार, उतना तेजी करोगे तो वो सोता हुआ ही दिखेगा। सेंटेंस में कैसे यूज होगा ये देख लेते हैं। I felt a lot better after I had 40 winks. अब मैं बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ एक झपकी लेने के बाद। दिन में एक झपकी ले लिया पढ़ते पढ़ते, अब मैं पढ़ाई करने के बाद अच्छा फील कर रहा हूँ एक झपकी लेने के बाद। अब मैं फिर से पढ़ना शुरू कर दूंगा exam के लिए। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। पे लिखा ही है इडियम फ्रेज, तो क्या है, fight to the bitter end. कब तक लड़ना है, ठीक है, बीटर इंड, इंड अगर बीटर भी होता है, कड़वा भी होता है, फिर भी आपको लड़ना है, ठीक है। क्या करना है, परिणाम क्या होगा नहीं होगा इसका परवाह नहीं करना और आपको अंत तक लड़ना है, उसी के लिए यूज होता है। Carried on a contest regardless of the consequence, परिणाम की परवाह किए बिना अंत तक लड़ना, ठीक है। क्या परिणाम होगा, एंड कैसा होगा, बीटर होगा या कुछ भी होगा, आपको लड़ना ही लड़ना है। तो उसी को बोलते हैं परिणाम की परवाह किए बिना अंत तक लड़ना, उसको बोलते हैं fight to the bitter end. Okay, I hope आप सभी को क्लियर हो गया होगा। तो सेंटेंस में देख लेते हैं कैसे यूज करेंगे। The workers would fight to the bitter end, ठीक है। वर्कर को क्या करना चाहिए, बिना परिणाम सोचे हुए अंत तक अपने काम को करना चाहिए या लड़ना चाहिए, ठीक है। जो काम मिला है, जो उनको असाइन हुआ है, उसको करना होगा, फुलफिल करना चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट इजी है, बहुत इजी, आई होप आप सभी लोगों ने गेस कर लिया होगा। तो क्या है next, four corners of the earth.
पृथ्वी के चारों कोनों से, मतलब क्या है, अगर चारों कोने चले गए पृथ्वी के, मतलब दुनिया के हर हिस्से से कोई भी चीज छूटा ही नहीं, ठीक है। फोर डायरेक्शन में, चारों डायरेक्शन में चले जाओगे तो आपसे क्या छूटेगा, कुछ भी नहीं। From all parts of the world, दुनिया के सभी हिस्सों से, उसी के लिए यूज करते हैं four corners of the earth. Corner मतलब चारों कॉर्नर, मतलब चारों दिशा, मतलब दुनिया के सभी हिस्सों से। सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं। People came from all corners of the world to hear the guru speech, ठीक है। लोग कहाँ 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 से आए थे, तो दुनिया के सभी हिस्सों से आए थे। किनका स्पीच सुनने, तो गुरु का। हो सकता है ये गुरु सिद्धि प्राप्त कर चुके होंगे, बहुत अच्छा भाषण देते होंगे या प्रवचन देते होंगे, ठीक है, बहुत अच्छा प्रवचन देते हैं, तो लोग दुनिया के हर हिस्से से, हर कोने से आए हैं उनको सुनने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको गेस करना है कि नेक्स्ट हमारा इडियम या फ्रेज कौन सा होने वाला है, और हिंट आपके सामने यही है GIF image. I hope आप सभी लोगों ने गेस कर लिया होगा। तो क्या है, फ्रॉम फार एंड वाइड, ठीक है। ये भी वही सेम देता है, फार भी जाएगा वाइड भी जाएगा, बहुत दूर तक फार सीमा नहीं है, और वाइड भी फैलता जाएगा, मतलब क्या होगा, सभी दिशाओं में, फ्रॉम ऑल डायरेक्शन। देख पा रहे होंगे अभी जो हमने idioms किया, ठीक है, idioms अलग चेंज हो रहा है पर मीनिंग देखो तो वही दे रहा है, एक ही जैसा दे रहा है। जैसे कि अभी हमने किया था four corners of the earth, ठीक है, हर हिस्से से, हर डायरेक्शन से, ठीक है, सभी दिशाओं से। सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं। I travelled far and wide to market my new business, ठीक है, मैं कहाँ कहाँ ट्रेवल किया हूं, तो सभी दिशाओं में अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए, ठीक है, हर मार्केट में जहां तक मार्केट फैला था हर दिशाओं में गया हूं, ठीक है, मार्केटिंग करने। I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको गेस करना है हमारा इडियम या फ्रेज कौन सा है इस जीआईएफ इमेज से और इसमें लिखे सेंटेंस। I hope आप सभी लोगों ने गेस कर लिया होगा। तो कौन सा है, फ्रॉम स्टेम टू स्टर्न, ठीक है, स्टेम से लेके स्टर्न तक, और ये क्या है, शिप में ही होता है स्टेम और स्टर्न, ठीक है, मतलब पूरी तरीके से, all the way from the front of a ship to the back, ठीक है, मतलब क्या, पूरी तरह से फ्रंट से लेके बैक तक, मतलब पूरी तरीके से, ठीक है, पूरी तरह से। सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं। Surges of water rocked their boat from stem to end, ठीक है, पानी की जो धार थी, ठीक है, सर्ज था, वो उनके बोट को फिल कर दिया गया, कहां से कहां तक, पूरी तरह फिल कर दिया, स्टार्ट से लेके एंड तक, ठीक है, फ्रंट से लेके बैक तक।
ये जनरली किसके लिए यूज होता है? फ्रॉम स्टेम टू स्टोन, ठीक है, सिप के लिए ही होता है जब आप कोई भी चीज कंप्लीटली करते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको गेस करना बहुत इजी है, आप डेली लाइफ में इस फ्रेज को यूज करते हो, ठीक है। आप किसी को शुक्रिया अदा करते हो, आप क्या कहते हो कि मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ या सच्चे दिल से कहते हो ना, तो क्या कहते हो? From the bottom of my heart, ठीक है। किसी को लव भी करते हो तो बोलते हो ना कि I love you from the bottom of my heart, मतलब क्या? सिंसियरली, सच्चे दिल से, ठीक है। थैंक यू भी बोलते हो किसी को सच्चे दिल से, या प्यार भी करते हो तो इजहार भी करते हो सच्चे दिल से। सेंटेंस में कैसे यूज होगा ये देख लेते हैं। I thank him from the bottom of my heart because of amazing present he gave me for my birthday. मैंने उसको तहे दिल से या सच्चे दिल से शुक्रिया अदा किया उसके गिफ्ट के लिए जो मुझे दिया था, कब? मेरे बर्थडे पे अमेजिंग सा गिफ्ट दिया था, तो मैंने उसको तहे दिल से सच्चे दिल से क्या किया, धन्यवाद दिया, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई हो, क्योंकि ये तो आप डेली लाइफ में यूज करते हो। चलिए नेक्स्ट बता दो, बहुत ईजी है, ये भी ssc का फेवरेट ही समझो, आठ बार पूछ चुका है, ठीक है, आठ से दस बार पूछ चुका है ऑलरेडी। कौन सा है? फुल ऑफ बीन्स, ठीक है। ऐसे समझो कि आप भूखे थे, आपको खिला दिया गया पूरा बीन्स, तो आपके अंदर क्या आ जाएगी? ताकत आ जाएगी, एनर्जी आ जाएगी, आप जोश से भर जाओगे, क्योंकि आपके अंदर क्या है? बीन्स भरे पड़े हैं। फुल ऑफ बीन्स मतलब जोश से भरा होना, ठीक है, lively and energetic, full of energy, जोश से भरा हुआ। ऐसे याद रखना, बीन्स मैंने खाए जब मुझको भूख लगा था और मेरा फुल था, पेट फुल हो गया, फुल ऑफ बीन्स है, अब मेरे अंदर सारे बीन्स भरे हैं, मेरे अंदर पूरा जोश है क्योंकि मैं खा चुका हूँ, तो मैं अब क्या हो चुका हूँ, एनर्जेटिक फील कर रहा हूँ। सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं। Sara was full of beans after a long sleep, ठीक है, लंबी नींद के बाद सारा क्या जोश से भरी हुई महसूस कर रही थी, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट भी बहुत इजी है, आप गेस करो यहाँ से, ठीक है। आई होप आप सभी लोग गेस कर पा रहे होंगे। तो क्या है? फुल ऑफ हॉट एयर, ठीक है। ऐसा समझो कि आपको सांस लेना है तो आप कैसा एयर लेना महसूस करोगे, ठीक है। तो आप कोल्ड एयर लेते हो जो कि आप ले पाए, या फिर जो हॉट एयर होता है वो ऊपर की तरफ भागता है, और ऊपर की तरफ आपको क्या चीज लगेगी जो आपके ऊपर ऊपर से भागेगा, तो कोई बकवास करेगा तो आपके ऊपर ऊपर से भागेगा, तो वही है फुल ऑफ हॉट एयर, मतलब फुल ऑफ नॉनसेंस, ठीक है। कह रहा है कि मेरे अंदर तो गर्म हवा भरी पड़ी है, तो तुम उड़ जाओ यार, नहीं उड़ पा रहे हो मतलब बकवास बात कर रहे हो, ठीक है, तो बकवास से भरा हुआ। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो देखते हैं सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे। ओह shut up Peter, you are full of hot air.
चुप हो जाओ पीटर, तुम बकवास से भरे हुए हो, ठीक है, सारा नॉनसेंस वाले टॉक कर रहे हो, तो तुम बेहतर है कि चुप हो जाओ। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो है वो कौन सा है, यहाँ से अगर आप गेस कर पा रहे हो तो वेल एंड गुड, आपकी तैयारी बहुत अच्छी है, ठीक है। ssc ने तो काफी बार तो नहीं पूछा है, लेकिन कौन सा है, full of sound and fury, ठीक है, fury, full of sound and fury मतलब क्या होता है, कोलाहल। साउंड भी है, फ्यूरी भी है, ठीक है, मतलब क्या है, बहुत तेज है, नॉइजी है। Merely loud and angry word but ineffective, कोलाहल। जैसे देखो कि अगर बम फूट जाए तो क्या होता है, बहुत तेज साउंड आता है, ठीक है, कोलाहल मच जाता है। ओके, सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं। The town meeting created lots of sound and fury but no resolution, ठीक है, टाउन का जो मीटिंग था बहुत सारा कोलाहल किया, लोग एक दूसरे में शोर मचा रहे थे, ठीक है, लेकिन कोई भी रिजोल्यूशन नहीं निकला। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो इडियम या फ्रेज है वो कौन सा है, फुल स्टीम अहेड। ठीक है, स्टीम आपको पता होगा, स्टीम इंजन यूज करते होगे, ठीक है, और स्टीम आपको क्या करता है, पुश करता है आगे जाने के लिए आप, ठीक है, तो फुल स्टीम अहेड आगे तक जाएगा। आप ट्रेन वगैरह देखोगे स्टीम इंजन, तो वो क्या होता था, चीजों को आगे की तरफ ले जाता था, ठीक है, तो वो क्या करता था, अपना पूरा जोर लगाता था। तो यहाँ से याद रखना फुल स्टीम, स्टीम आपने फुल कर दिया तो वो ट्रेन स्टीम वाली बहुत तेज चलती थी या गाड़ी चलती थी, तो पूरा क्या लगा देता था, जोर लगा देता था। मूव ऑनवर्ड विद डिटर्मिनेशन, तो आप भी क्या करते हो, पूरा जोर लगा के जब आगे बढ़ते हो, ठीक है, पूरा निश्चय कर लेते हो कि अब मुझे आगे बढ़ना है पूरा डिटर्मिनेशन के साथ, तो फुल स्टीम अहेड बोलते हैं, ठीक है। सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं। I completed my degree, now I am ready to start my career, full steam ahead, ठीक है, मैंने डिग्री कंप्लीट कर लिया, अब मैं क्या करूंगा, पूरा जोर लगा के पूरे डिटर्मिनेशन से अपना कैरियर शुरू करूंगा, ठीक है। आई होप आप क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो इडियम या फ्रेज है वो कौन सा है, तो कौन सा है, गॉल एंड वर्मवुड, ठीक है। इसको देख के आपको क्या आ रहा है, घृणा ही आ रहा है, ठीक है। तो गॉल एंड वर्मवुड मतलब ही होता है हेटफुल, घृणा, घृणास्पद, ठीक है, जिससे आपको घृणा आ जाए, ऐसा चीज जिससे आपको घृणा है उसी को बोलते हैं गॉल एंड वर्मवुड। वर्म आ गया, ठीक है, वर्म कीड़ा होता है, उड वाला कीड़ा, देखना घृणा आएगी, अजीब सा दिखता रहता है। सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं। Her word seems gall and wormwood to him, उसके जो वर्ड है वो हेटफुल से महसूस हो रहे थे, ठीक है, हेट स्पीच जैसा महसूस हो रहा था। आई होप आपको चीज क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट जो है वो कौन सा है, तो नेक्स्ट है गेम इज अप, ठीक है, आपका खेल खत्म हो चुका है। गेम अब क्या हो चुका है, खत्म हो चुका है, मतलब आपका भेद खुल चुका है। क्या होता था, use to say that dishonest plan और activity has been discovered and will no longer be allowed to continue, मतलब आपका भेद खुल चुका है, आप जो डिसेप्शंस करते हो वो सब खत्म हो चुका है, ठीक है। अब जो भी धोखाधड़ी करते थे, बेईमानी करते थे, अब जो भी एक्टिविटी ऐसा करते थे जो कि कंटिन्यू आप अब नहीं कर पाओगे क्योंकि आपका भेद खुल चुका है। सेंटेंस में कैसे यूज होगा आइए देख लेते हैं। Okay the game is up, we know you forge the letters, ठीक है, चलो आ, तुम्हारा भेद खुल चुका है, अब अब हमें पता चल गया है कि तुम नकली लेटर बनाते थे, ठीक है, जाली लेटर बनाया करते थे। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपके लिए होमवर्क है, आपको बताना है कि कौन सा इडियम या फ्रेज यूज होता है जिसका मतलब क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड। बहुत ईजी है, आपको तो यहाँ से देख के ही पता चल गया होगा टेक्निकल गुरुजी क्या करते रहते हैं अपने चैनल पे, तो पता ही होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें जिनको idioms के सीरीज देखने हैं, बहुत ही अमेजिंग वे में आसानी से समझ लें, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।